हेलो एवरीवन, मेरा नाम अक्षिता अग्रवाल है और मैं क्लिनिकल dietitian हूँ। आजकल का जो माहौल चल रहा है कोरोना वायरस की वजह से, लॉकडाउन की वजह से हम सब लोग ही घरों में बंद हैं और घर में बंद होने के साथ साथ हम लोग को अपना सारा काम जो है वो ऑनलाइन करना पड़ रहा है, मोबाइल के थ्रू, लैपटॉप के थ्रू करना पड़ रहा है, चाहे वो जूम की मीटिंग्स हों या फिर हमारे ऑनलाइन क्लासेस हों। तो उस वजह से हमारा जो स्क्रीन के सामने का टाइम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। उसकी वजह से हमारी आंखें जलने लगी हैं, ड्राइनेस होने लगी है, आंखों में इरिटेशन होने लगी है, आंखों में थकान होने लगी है और जो हमारी आंखों की मसल्स हैं, जो हमारी आंखों की मांसपेशियां हैं वो वीक होने लगी हैं, जिसकी वजह से धीरे धीरे हमारी eye sight यानी कि जो हमारी आ, आ, मतलब आंखों की रोशनी है उस पर भी फ़र्क आ रहा है। तो इस video के थ्रू मैं कुछ ऐसे आपसे ऐसी चीज़ें शेयर करना चाहती हूँ जिसके थ्रू आप इन प्रॉब्लम्स को ठीक कर पाएंगे, उनसे आप आप उनके अगेंस्ट प्रोटेक्ट हो पाएंगे। सो, पहला जो आप कर सकते हैं, पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या हम चीज़ें कर सकते हैं फिज़िकली अपनी आंखों को प्रोटेक्ट करने के लिए, फिर हम बात करेंगे उन खानों की, उन फूड्स की जो हमारी आंखों को प्रोटेक्शन देते हैं। तो पहले सबसे पहले इम्पॉर्टेंट है कि आप अपनी आंखों को बीच बीच में ब्रेक दीजिए। तो जैसे कि आपको 45 मिनट से एक घंटा हो चुका है स्क्रीन पे अपना काम करते हुए, देखते हुए, तो कोशिश कीजिए कि कम से कम 20 मिनट का गैप आप उसके बाद लें। अपनी आंखें बंद करके लेट जाइए या आप स्क्रीन से आंखें हटा के कुछ भी और आप देख सकते हैं ताकि आपकी आंखों को आराम मिले। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है आंखों की एक्सरसाइज। अगर आप आंखों की एक्सरसाइज करते हैं तो आंखों की जो मसल्स हैं वो स्ट्रॉन्ग होती हैं। तो आंखों की मसल स्ट्रॉन्ग होंगी तो हमारी eye sight भी प्रोटेक्टेड रहेगी। ज़्यादातर you know computer और लैपटॉप देखने की वजह से, मोबाइल देखने की वजह से आंखों की मसल्स वीक हो जाती हैं और उसको अगर हम एक्सरसाइज करके ठीक कर सकें तो हमारी eye sight को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तीसरा जो आप कर सकते हैं वो है आर्टिफिशियल टीयर्स नाम से, या आप समझ लीजिए आई ड्रॉप्स आती हैं। ये आई ड्रॉप्स जो होती हैं ये दवाई नहीं होती है, मेडिकेशन नहीं होती है, पर ये बेसिकली आंखों को गीला रखने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। तो इनको आर्टिफिशियल टीयर्स यानी कि you know बनावटी आंसू भी कहा जाता है या फिर आ, इनको आई स्पा भी कहा जाता है। तो इनका काम सिर्फ इतना होता है कि जब आप इन आई ड्रॉप्स को इस्तेमाल करेंगे तो आपकी आंखें गीली रहेंगी, जिससे आपको जो ड्राइनेस होती है और जो इरिटेशन होती है वो नहीं होगी। अब चौथी चीज़ है पानी। अगर अभी हमने ड्राइनेस की बात करी है, हम आर्टिफिशियल टीयर्स को यूज़ कर रहे हैं, उसके साथ साथ उतना ही इंपॉर्टेंट है कि हम कितना पानी पी रहे हैं। तो अगर हम एक दिन में मिनिमम आठ से दस ग्लास पानी पीते हैं तो हमारी आंखें भी आ, मतलब वेट रहेंगी और हमको जो ड्राइनेस की वजह से इरिटेशन होती है वो भी नहीं होगी।
अब आ जाते हैं क्या हम ऐसा खाएं जिससे हमारी आंखों को हम लोग जो ये लाइट पड़ती है स्क्रीन की उससे प्रोटेक्ट कर सकें, जो हमारे को ड्राइनेस हो सकती है उससे प्रोटेक्ट कर सकें। तो ड्राइनेस के लिए जैसे हाइड्रेशन इंपॉर्टेंट है, ऐसी एक और इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है, उसका नाम है ओमेगा थ्री। ओमेगा थ्री के बारे में मैंने अपने कई वीडियोस में बात करी है। तो ओमेगा थ्री का एक और इम्पॉर्टेंट फंक्शन क्या है कि वो आपकी आंखों को गीला रखता है, आपकी आंखों को ड्राइनेस से बचाता है। तो ओमेगा थ्री किन चीज़ों से हमें मिल सकता है? जो भी वेजिटेरियन लोग हैं वो इसको फ़िश ऑयल कैप्सूल से ले सकते हैं, इसको बादाम से, अखरोट से, फ्लैक्स सीड से, सनफ्लावर सीड से ले सकते हैं। और जो भी नॉन वेजिटेरियन लोग हैं वो इसको फ़िश के थ्रू कंज्यूम कर सकते हैं along with all the vegetarian sources जो मैंने बताए हैं। ओमेगा थ्री आपकी आंखों को गीला रखेगा और हर तरह की इरिटेशन से बचाएगा। और दूसरा इम्पॉर्टेंट फूड जो आपको स्क्रीन जब आप इतने लंबे टाइम देख रहे हो उसकी जो रोशनी पड़ रही है जिससे नुकसान आपको होता है, उसके अगेंस्ट जो फूड बचाएगा वो है आपके हरे पत्तेदार सब्जियां। जो ये हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं इनमें antioxidants होते हैं, एक का नाम है ल्यूटिन और एक का नाम है जियाज़ैंथिन्स। इन दोनों का ये काम होता है कि जो आपकी रोशनी पड़ती है स्क्रीन से उससे आपकी आंखों को प्रोटेक्ट करने का ये काम करते हैं। तो इनको भी आप अपने डाइट में इंक्लूड कीजिए। तो हरे पत्तेदार सब्जियों के एग्जाम्पल मैं कुछ बता देती हूँ। पालक, मेथी, बथुआ, साग, ये सब अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। इसके अलावा ब्रोकली भी इसका एक बहुत अच्छा सोर्स है। अब हम आ जाते हैं उन फूड्स के बारे में जो हमारी आंखों की रोशनी को बचाने में मदद करते हैं, जो उन उसकी आ, मतलब साइट को प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं। तो जो antioxidants हैं जैसे vitamin A, vitamin C, vitamin E और जो मिनरल है जिंक, ये चारों का जो मेन काम है वो है हमारी आंखों की रोशनी को बचा के रखना और हमारी आंखों को तंदुरुस्त रखना। तो विटामिन ए के कुछ सोर्सेज मैं आपको बता देती हूँ, जैसे जितने भी आपके पीले और नारंगी जितने भी फल सब्जियाँ होती हैं उन सब में विटामिन ए पाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल गाजर में पाया जाता है, कद्दू में पाया जाता है, जो हरी प्याज होती है जिसे हम स्प्रिंग अनियन कहते हैं उसमें भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा जो भी आपकी हरी पत्तेदार सब्जियां उनमें भी विटामिन ए बहुत अच्छे मात्रा में पाया जाता है। vitamin c के जो कॉमन सोर्सेज हैं उसमें नींबू, ऑरेंज और कैप्सिकम इंक्लूड है। vitamin c के ऊपर मैंने पूरा एक video करा है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ जाके आप इसके और सोर्सेज के बारे में भी देख सकते हैं। विटामिन ई के जो भी ओमेगा थ्री के सोर्सेज मैंने बताए हैं ज़्यादातर उन सब के अंदर विटामिन ई भी पाया जाता है। इसके अलावा जिंक पे आ जाते हैं। जिंक जो है वो हमें अंडे से मिल सकता है, जितने नट्स और सीड्स मैंने बताए उन सब में भी जिंक पाया जाता है। उसके अलावा वो डार्क चॉकलेट में और हरी सब्जियों में भी पाया जाता है। तो ये कुछ फूड्स हैं जो आप कंज्यूम कर सकते हैं, ये कुछ टिप्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी आंखों को long screentime से प्रोटेक्ट करने के लिए। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे अगले अगले video में मिलूंगी। Thank you.